आपने आपकी ये जो बात किये है मकर जो इसके अंदर है आपके अलफाज में मैं आपको एक आयद सुनाना चाहता हूँ और ये आयद शायद आपके उपर फिट होती है आपके जैसों पर फिट होती है ये सुरह थर्टी टू है सुरह सजदा आयद 21 और दरूर भी दरूर हम चकाएंगे अधाब आदना का मज़ा अधाब आकबर से पहले अधाब आक्बर कालावा यह लोगों के लिए है आप कलीम हनफी रजवी आप के लिए ला लोगों के लिए है आप कलीम हनफी रजवी आप के लिए ला लोगों के लिए है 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 ला लोगो का मज़ा हम चखाएंगे अधाब अक्बर से पहले इस दुनिया में अधाब अधाब अक्बर जो यद्रिबुना वजूहुम वअद्बारहुम फरिश्टे देने वाले हैं फरिश्टे जो मारने वाले हैं रुख खब्स करने के टाइम से अल्ला ने सुर अन्याम आयत 6 में जो कहा ये आयत का ये इससर भी आप पर फिट हो रहा है गोर तरिये और काश कि आप अच्थे जुम करने वालों की मौत का रट वक आता है जलम से मुराद इन्नัyl शेक लगनाईम सबसे عظीम जलम शेक जुआप करते है कलीम रजवी वो जलम करने वालों की मौत का रवक आता है फा इस ते मौत आकर हाट पहलाएंगे और कहेंगे अखरिजू अन्फुसकुम रुस्वाई बेखिए अखरिजू अन्फुसकुम कहेंगा फरिश्टे मौत मुश्रिक से या जालिम से नहीं निकाल रहा होगा भूलेगा तू निकाल तेरी नफस को अखरिजू अन्फुसकुम तू निकाल तेरी रूर को और चक आज ही के दिन से रुस्वा करने वाले अधाब का मला और यजरिमूना वुजुह हों वो अड़बार हों सुरिम पर और चेहरे पर मारते हों निकालेंगे रूर को शिर्क जो जल्म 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 है वो जो आप कर रहे हैं तो तो मैंने नौ मिनट पंद्रा सेकंड से जादा नहीं सुना था तबियत उप गई थी मेरी चुनकि उतनी देर में ही उस शक्स ने खुरान करीम की एक आयद जो काफिरों के हक में नाजिल हुई वो उसने मुझे चस्पा कर दिया था तो मुझे अबद्ल्ला इबन अमर रदियल्लाहु ताहलान की वो बात ही आदाई जो सही बखारी में है आपने फरमाया कि खारजी इस उम्मत के बत्तरीन लोग हैं कि जो कुफार के हक में उतरने वाली आयात को मुसल्मानों पर फिट करेंगे तो बाद में मुझे अभाब ने जिन लोगों ने पूरी वीडियो देखी फोन पर बताया कि हज़रत वो तो मुंबई आने का कह रहा है तो मैंने का अच्छा यह तो मैंने नहीं सुना बोले नहीं आखिर में है उसने मुंबई आने का वादा किया है तो आज बाद नमाज जोहर भी मैंने वो फिर वाडियो पूरी सुनी उसमें कुछ और बातां भी मुझे मिली तो आप देखिये मैंने रात में एक बचके 49 मिनिट पर उन साहब को मैसिज किये और चार मैसिज किये जो आप पर सकते हैं इंग्लिश में है रोमन अर्दू में है फिर पांचवा इनका अर्दू मैसिज आया जो लोग अर्दू नहीं जानते हैं उनके लिए पड़के सुना रहा हूं वो कहते हैं मैंने 28 अक्तूबर 2014 सीसवी को हैदराबाद से मन्बई आने की बात कही अपने वीडियो में अगर आप अभी कहते हैं कि मैं आपको दस नाम टेक्स्ट इरसाल करूँ हलागे टेक्स्ट और इरसाल एक ही बात है तो मैं दस अफराद के नाम इरसाल करूँगा इंशालला ताला मैं और मेरे साथी मुनाजरे के लिए आएंगे फिर तीन मैसिज है मेरे फिर उसके बाद उनका एक मैसिज आया कि मैं पिछले तीन दिनों से आपको दावट दे रहा हूँ हैदराबाद आने की मगर आप कोई ना कोई उज़र पेश करते हुए मेरी दावट को खुबूल नहीं किया और आखिर में अपनी बेमारी का जिक्र किया इसी वज़ा से मैं हैदराबाद से मंबई मुनाजरा करूंगा ताकि आपको मजीद तकलीब बरदाश करने की जहमत ना करनी पाए तो इस पर उनको मैंने आखरी जो जवाब दिया है और तकरीबन तेरा चौड़ा घंटे गुजर गए मगर इनका जवाब नहीं आया मैंने इनको लिखा कि मैंने जो मजबूरियां बताई है जो आजार बताए हैं वो हकीकत पर मबनी है आप पांस से दस नवंबर के दर्मियां की तारीख बताएं मैं टिकेट बुक करता हूँ मुंबई का और मेरे मकान के पास ही एक बड़ा इदारा है जिसका नाम है दारलुम महबूब सुभानी जो तकरीबन साथ साल पुराना इदारा है और जो मेरा मादर गीमी भी रहा है और जहां के फारिखीन दुनिया के कोने कोने के अंदर खिद्मते दीन कर रहे है बहुत बड़ा इदारा है मुंबई की सर्दमीन पर तो उनको मैंने बताया कि मेरे मकान के पास ही एक बड़ा इदारा है हनफी बरेलवी वहां गुफतगू होंगी भी वहां के दस असातिजा और मैं रहूंगा तमाम फनून की किताबें वहां दस्टियाब है लेकिन अभी तक उनका जवाब नहीं आया असल में फसीहुद्दीन को मुझे कोई जादा अहमियत देनी नहीं है लेकिन आप देख रहे हैं कि तमाम एहल सुनत और जमाद मेरे साथ हैं हता कि पहे लिखे गेर मुकल्लेदीन को भी मेरी बात ठीक मालूम हो रही है कि कलीम हनफी जो कह रहे हैं वो ठीक है कि इनसान जो तारीख देता है वो सहूलत के इतिवार से देता है ये उसूले मुनाजरा नहीं है कि आप फलाँ को कह दे कि मैं वो वक्त दे रहा हूँ अगर उसमें आप नहीं आए तो आपकी शिकस्त है और मेरी फता है ये उसूले मुनाजरा ही नहीं है दोनों की रजामंदी से जो सहूलत वाली तारीख हो वो मुकरर की जाती है एक साहब है जो पता नहीं किस टाइब के सुनी है कि उन्होंने अधनान हनफी को मैसिज किया कि देखो पहले ये मुनाजरा छिला रहे थे मुफ्ती कलीम और जब वो कह रहा है कि आप एक दो दिन में हज़राबादा और तो नहीं जाते हैं ना उसको बुलाते हैं तो इसका मतलब ये है कि मुनाजरे से मुफ्ती कलीम बच रहे तो उस बच्चे को और तमाम लोगों को मैं बता दूँ कि मुनाजरा ही मेरा असल फन है मैंने मदरसे में सबसे जादा दिल जमई से इसी फन को पढ़ा है और दूसरी बात मैं मुनाजर पहले हूँ मुकर्द बाद में हूँ सतरह अक्तुबर को मैंने बाकाइदा एलान किया कि मैं अठारा को हैजराबाद आ रहा हूँ मजमे आम में लोग सवाल करें मैं जवाद दूँगा क्या मेरा ये एलान हमारे इस वाटसप चैनल मैं मुझूद नहीं है आप सतरह अक्तुबर की अपडेट देखिये मैं अठारा को पहुँचा तब इन्होंने कहा कि मुनाजरे का माहुल नहीं है मुल्क के हाला तथे नहीं है फला जगा एक शक्स को मार दिया गया ऐसा वैसा खेर अठारा को जब मैं लोटा तो अठारा उन्नीस गुजर गई और बीस तारीख को इनका जो वीडियो आया है पांच मिनट कुछ सेकेंड का जिसमें इन्होंने दो मिनट बीस सेकेंड के बाद बीस अक्तुबर को इनके ऑफिशल यूट्यूब चैनल पर जो वीडियो है उसमें इन्होंने मेरी तरफ शिर्क का घिनोना इल्जाम लगाया है कुफर का घिनोना इल्जाम लगाया है मेरी पूरी जमाएत को माज़ लाह रब लालमीन गुमराहों की जमाएत कहा है आपने 17 अक्तुबर 2024 को आपके दो मिनिट के वीडियो में लेटे के हनफी मजहब की हकानियत इस उन्वान पर आप डिबेट करना चाहते है फुरुआत का नंबर सेकिंड है फिर्स्ट अकीदे का है अकीदे में आप लोग परान और हदीफ की मुखालिफत करते हैं कहा कहा पर अपर कहा पर मैं पुरान और हदीफ को धुरुआ करूँगा और परी कोशिश करूँगा कि आप से में सची तुबा करवा सको और आप हनफियत रजवियत बरेलवियत से सूफियत से गादरियत से ये शिर्क बिदात खुराफात के जितने सिलसें उससे सची तुबा करके आप खुद जमाते हक्ता जमाते एहले हदीथ के मुसल्मान बन जाएंगे इंशाला बिद्रिल्ला मैं पोश्चिश करूंगा अल्ला ने गुर्ण में का इनका ला तहदी मन अहबबता वल्यकिन अल्लाह यहदी मैं यशा तो मैं हिदायत तो नहीं दे सकता तलीम, हनफी, रजवी आपको या आपके ब्लाइंड फॉल्वर्स को लेकिन मैं आपके लिए दुआ करता हूँ आपको जो बीमारी है कैंसर से ब आपके ब्लाइंड फॉल्वर्स को इसलिए ये मेरे पेगाम को आपको कबोल करें और आईए आप, कब आना चाहते हैं कोई एक तारिक दीजए, मैं अच्छे मुनादा करना तो मेरे लिए बहुत आसान है, बहुत ज्यादा आसान है, गात बी जो उन्होंने 25 मिनट की वीड कर रहे हैं कर रहे हैं कर रहे हैं कर रहे हैं झाल तो मेरे लिए तो इनसे बात करना बहुत आसान है चुनकि जब ये मुनाजरे में बैठेंगे तो सबसे पहले प्राइन और सही हदीश से सिर्क की तारीफ करेंगे शिर्क की तारीफ है क्या उसका हुक्म क्या है और क्या वाकि उसका इतलाग जमात बरैलविया पे एहल सुनत वो जमात हनफीय मजभब बरैलविय मसलक लोगों पर होता है ये साबित करने में इनके पसीने छोड़ जाएंगे और मेरे जमा है उसकी तरदीफ खुरानों सही हदीश से साबित करना ये मेरे जमा है तो मैं मुनाजरे से भागूंगा कैसे मुद्डरी ये हैं तावेदार ये हैं इन्हों ने मेरी तरफ इन्जाम लगाया और कल की वीडियो सुनीए आप 20 मिनट 55 सेकंड की ये शक्स 16 मिनट 25 सेकंड पर कह रहा है कि आप मेरे नाम पर 2 दो रुपे का चंदा बटोर के चार महीना अपने घर के राशन का इंतिजाम कर रहे है सुन्मा माजलाह रब लालमी इस शक्स को मेरे बारे में मालूमात कितनी है पहली बात जो इसकैनर चैनल में डिक दिया जाता है वो तन्जीम का है तन्जीम सुनी जमियत अहनाफ को 2014 में मैंने बनाया 10 साल हो चुके है और 11 अफराद पर मुस्तमिल इसकी बाकाइदा कमेटी है और सब के सब ऐसे अफराद हैं जो सोमो सलाथ के पावन है सब की एक मुस्तदारी है सुन्नक लबास का इहतेमां करते हैं हमने किसी फासिक और फाजिर को कमेटी में नी रखा है और कमेट जतना रूपिया तन्जीम में आता है और वो जो जगात के फित्रे के फिदिए के कफ़ारे की रقम होती है हर एक का हिसाब और सब का हीले शरही ये सब की तफसीलाद जनाब अमजद रजा हनफी जो तन्जीम के सिक्रेटरी हैं पूना में रहते हैं उनके पास मौजूद है तो इने मुनाज़रे में ये इल्जाम थाबित करना पड़ेंगा ये कोई हलवा है क्या आप किसी को जानते नहीं पहचानते नहीं उससे आपका मुनाज़रा होना है और आप इल्जाम पर इल्जाम इल्जाम लगाते हैं जब और हाथ में किताब बल्लह रखके छूड बोलुआ आप तो कहते हो कि हम एहले हदीस हैं हर बात तहटीक की बुनियाद पर कहते हैं तो इस बात की तहटीक आपको कैसे हुई और दूसरी बात मुझे पैसे ही कमाने हूँ तो इस चैनल में जो एक लाग से जादा फॉलोवर्स हैं एहली हदीश दियोबंदी, ढोलकी, बिराती, राफजी मौलाई हजार होंगे बाकी सब तो सुनी बरहली है अगर मैं सबसे कहूँ कि भई मुझे आप नजर पेश करें सो सो रुपिया अलहम्दुलिल्ल्ह इस फकीर की आवास पे सब नजर पेश करेंगे आप क्या जानते हैं मेरे बारे में मेरे घर बिला मांगे लोग मुझे नजर पेश करते हैं मेरा अपना कारोबार है और अल्ला का फजलो करम है के बड़े पैमाने पर है कैसी जहालत भरी जुनों की बोली इस इनसान ने बोली है बिला सोचे समझे क्या तेखिक इनके पास के माज़ल्ला तो जाहिर सी बात है इनसान अपने जो तारीखें दे रखी है जो काम है उसको निपकाने के बाद ही तो आएंगा आप तहेंगे कल के कलाओ अब ही मैं वीडियो डाल रहा हूँ सुबा तक मेरी टिकेड बुक करो ये कोई तरीखा है ये तो मुनाज़रे का कोई उसूल ही नहीं है दोनों की रजा मंदी से तारीख, मोजू, वक्त वगेरा मतायन किया जाता है अफराद की तादाद वगेरा हकम, सदर वगेरा उसके बाद मुनाज़रा होता है मुनाज़रा देखा भी कभी आपने हाँ, इतनी बड़ी बात आपने मेरे बारे में कह दी है आपको ये साबित करना है फिर जब मुझे पता चला कि इन्हों ने मेरे घर पे आने की बात कही तो अच्छली मेरे घर पर दो तारीख को हमारे करीबी बच्चे की शादी है और महामीन वगरा का सिलसिला रहेंगा आमदोरफ्ट का सिलसिला रहेंगा तो मैंने कहा पांच नवंबर से दस नवंबर के बीच आप मुंबई जब भी आना चाहें मैं टिकेट बुक करता हूँ नौ अफराद की एक जंड़ टिकेट बुक हों की फ्लाइट के अंदर और आपकी बाकाइदा बिजनस क्लास में ठिकेट बुक करूंगा मैं क्योंकि आप मुनाजिर हैं माशालला और मेरे मुकाबले के लिए आप तश्रीफ ला रहें तो पूरे इज़त औ इहतराम के साथ बिजनस क्लास में आपको लाया जाएंगा एरपोर्ट से आपको लिया जाएंगा बाकाइदा बहतरी होटल में आपका क्याम, ताइम, खाना, पीना वहां से मुनादरा दालाना मुनादरे में जिन जिन किताबों की जरुबत पढ़ेंगी सब आपको मिल जाएंगी फिर मुनाजरे के से फरागत के बाद जब जिल्लतों का तौक आपके गले में पढ़ेंगा और आप चलेंगे यहां से तो बाकाइदा एरपोर्ट छोड़ना और वहां से हैदराबाद तक पहुंचाना यह हमारी जिम्मेदारी है यह मुनाजरा तो म जन्हों ने वीडियो डाला कि मैं आपके शिर्क फाबित करूँगा, आपको कुफ साबित करूँगा, आपको अ नफुए से, सुफिये से, रजविये से, गुम्राहिये से, त्यूबा करूँगांगा, माजला, सुम्मा, माजला, देख लो इनका, जो बीzk तारीख का वीड 25-25 मिनिट के लोग confusion का शिकार है हाला कि मैं बार-बार कह रहा हूं कि वीडियो बाजी से कुछ नहीं होने वाला है आप सीधा सीधा 5-10 के बीश में कहिए मुंबई आने के लिए चैट आपकी मेरी हो रही आप 10 नाम भेजिए अगर मैं टिकेट ना निकालू तो भी आप अपनी फता का एलान कीजिए जी हां कि देखो मैंने नाम भेजिए कलीम हनफी ने टिकेट नहीं निकाले मैं आपका बाकाइदा बिजनि से आएंगे नो साथी बाकाइदा मुनाजरा हो 5-10 नवंबर के बीच अगर मुंबई आना है तो इस वक्त मैं मुंबई में आपको वक्त दे पाऊंगा ठीक है अगर ये वक्त मंजूर नहों 15 तारीख को मैं हैधराबाद आता हूं वो मंजूर नहों तो 25 नवंबर के बाद जो भी डेट आपकी सहूलत की हो मुझे बताईए मैं वो डेट एकसेप्ट करके इंशालला हैधराबाद आता हूं मुनाजरे का मुदू यही है कि आप शिर्क की तारीफ करेंगे शिर्क का हुक्म बताएंगे शिर्क का इतलाफ जमात बरह विया पे एहल सुनत और जमात अ पता चलेंगा कि वाकई मुनाजरा होता क्या है फिर आप अब्दुल्ला मदनी अब्दुर्रह्मान सलफी और अफू खान इस जितने कटपुजिया आये थे ना इन सबसे ज्यादा बत्तर हालत होंगी और इन सबसे ज्यादा फेमस हो जाएंगे आप अहमा कादमी किसी को ब परना ही पढ़ेंगा सुनी आवाम से माफी मांगी ही पढ़ेंगी और शर्मिंदगी जो होगी न वो वाकई में ऐसी होगी कि मुझ दिखाने के लायक नहीं रहोंगे इस तरह की बकवास ना किया करो जो डेट्स मैंने बताई है पांस से दस मंबई आने की 15 नौंबर को मैं के लायक नहीं है किसी काईदे की आदमे को उठाईए और जो सहुलत का वक्त हो डोनों के बीछ अकाईद पर मुनाजरे के लिए नहीं हमारे वलामा के मुनाजरे जाकर देखो जब उनके दलाइल दिये जाते हैं उनके जरीए तो बातिल हैवत खाता है काम जाता है आई समझ में बात पड़े लिखे लोग महसूस कर रहे हैं कि आप मुनाजरे से भाग रहे हैं यह कोई तरीका है मैं अभी वीडियो डाल रहा हूँ कल असर से पहले कि आप टिकेट बनाएए मैं असर अवले वक्त में पढ़ता हूँ मैं मुत्तबै सुन्नत हूँ यानि रुए जमीन पे जो आपके बात पढ़ते हैं उनकी नमाज होती हैं क्या जहालत भरी बाते हैं असर का कौन सा मुनासि मैं कहने की हैं तुम अपने वीडियो में ही कह डालते हो खुद अहले हदीश महसूस कर रहे हैं कि यह बंदा भाग रहा है अब भाग इसलिए रहा है कि यह ऐसा वक्त दे रहा है जिसकी पावंदी हो भी नहीं सकती है मुनाज़रे में अपने वक्त का पावंद नहीं किया जाता किसी को कि फ़ला वक्त अच्छा हुआ कि तुमने ये नहीं कहा कि साउदिया में मिलो और फ़ला वक्त मिलो और नहीं आए तो आपकी शिकस्त मानी जाएंगी इस तरह की जुहीं की बोली ना बोला करें संजीदगी के साथ मेरी बात को सुनें और ये जो चैट है आप खातिर में लाने का नहीं जिसका जवाब देने का नहीं मेरी जानिब से तमाम जवाबाद जो जरूरी थे और काम के थे दिये जा चुके हैं अल्ला अताला हम सब को राहे हक पर मुस्तकीम रखे आमीन सुम्मामीन बिजाहिन नभी अल्यकरीम तEMकितनी शन जवाब को बाद़ कश y याज सफवाब को देक हैं वाद़